आईए जानते हैं 36 वर्षी हर्षिता कोशल की भाउक कहानी हर्षिता कोशल एक ऐसी महिला थी जिसने मरने के बाद चार लोगों को नई जिन्दगी दे दी जी हां हर्षिता कोशल को अपने साथ कुछ होनी का अंदाजा था इसलिए वह अपने घरवालों को अक्सर कहा करती थी कि अगर मेरे साथ कोई अन्होनी हो जाए तो मेरे अंग दान कर देना और हुआ भी ऐसा ही उनके साथ अन्हुनी हुई और उनके अंग चार लोगों को एक साथ दान में दे दिये गए इंदोर में 38 महिने में 36 विबार ग्रेन कारिडोर बना और जुना रिसाला निवासी 36 वर्षी हरशिला कोशल को 17 दिसंबर को ब्रेन हैमरेच के कारण बॉम्बे हस्पितल में बर्ती किया गया था अगले दिन डाक्टरों ने परिजनों को उसकी ब्रेन डेड इस्तथी के बारे में बताया और इसके बाद घरवालों ने उसके अंगदान करने की तैहरी कर ली क्योंकि घरवालों का यह कहना था कि वह हमेशा कहती थी कि वह अंगदान सम्मंदी खबरे पढ़ने के बाद उसने यह भी कहा था कि मेरे साथ अगर कोई अन्होनी हो जाए तो मेरे अंगदान कर देना पता यह चला है कि 40 अस्पताल में 27 वर्षी यूती को लंक्स दिये गए हैं और इसके साथ हार्ड और लंक्स का ट्रांस्परंट किया गया हार्ड लंक्स की एक साथ ट्रांस्परंट होने की संभावना जादा होती है और यही वजह है कि हर्षीता के चार अंग अलग अलग लोग को दिये गए और चार लोगों को जंदगी मिल गई